नमस्कार दर्शकों, मैं नेहा आपका फिर से स्वागत करती हूँ SA NEWS चैनल पर, क्योंकि आज हम पहुँचे हैं सतलोक आश्रम खमाणों पंजाब में, जो कि खन्ना रोड जिला फतेहगढ़ साहिब में स्थित है। और आ, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी के सानिध्य में चार दिवसीय समागम मनाया जा रहा है और आज समागम का तीसरा दिन है। तो अभी हम आश्रम के अंदर बढ़ रहे हैं, तो हम आपको आज आश्रम के अंदर की तस्वीरें कुछ दिखाएंगे, क्योंकि आज आश्रम में बहुत ही खास दो मेजर इवेंट्स हैं जो कि संत रामपाल जी महाराज जी के अनुयायी यहाँ पे मनाने जा रहे हैं। तो आइए हम चलते हैं आश्रम के अंदर की तरफ। और अंदर आते ही मेरे राइट साइड पे भक्तों के लिए सिक्योरिटी चेक पॉइंट बनाया गया है और मेरे लेफ्ट साइड पे बहनों के लिए सिक्योरिटी चेक पॉइंट बनाया गया है। और ये सिक्योरिटी चेक इसलिए रखा गया है कि संत रामपाल जी महाराज जी के नियम है कि कोई भी नशीली वस्तु अंदर ना जा सके, कोई भी अवैध हथियार अंदर ना जा सके। तो इसका खास विशेष ध्यान रखा जाता है कि पाठ में किसी भी तरह की त्रुटि ना आ सके। तो आइए हम अब जूता घर की ओर प्रवेश करते हैं, आश्रम का अंदर का आपको दिखाते हैं। तो मेरे इस तरफ यहाँ पर जूता घर बनाया गया है, जहाँ पर श्रद्धालुओं के जूते जमा किए जाते हैं ताकि उनको कोई भी असुविधा ना हो जाने के समय में। और मेरे इस तरफ आप देख पाएंगे कि यहाँ पर पार्किंग की व्यवस्था की गई है, जो कि टू व्हीलर्स के लिए अलग से की गई है और फोर व्हीलर्स के लिए अलग से की गई है। और यहाँ पर आज बसेस भी आएंगी श्रद्धालुओं की, उसके लिए अलग से की गई है। और मैं आपको बता दूं कि ये पार्किंग की जो फैसिलिटी आश्रम की तरफ से है, ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसके लिए कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि सिविल हॉस्पिटल की वैन रूपनगर से जो आई है, इसमें डॉक्टर्स की टीम आई है, क्योंकि आज ब्लड डोनेशन कैंप भी ऑर्गेनाइज करवाया गया है आश्रम की तरफ से। और इसके साथ साथ यहाँ पर सेक्टर सोलह चंडीगढ़ से भी डॉक्टर्स की सर्टिफाइड डॉक्टर्स की टीम आई है, जिनकी देखरेख में यहाँ पे ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया है। और यहाँ पे डिवोटीज़ जो हैं संत रामपाल जी महाराज जी के आज ब्लड डोनेट करने वाले हैं बड़ी भारी संख्या में। और यहाँ पर लगा है बुक स्टॉल, जो श्रद्धालु यहाँ से जा रहे हैं वो पुस्तकें लेके जा रहे हैं, चाहे वो संत रामपाल जी से जुड़े हैं या नहीं जुड़े, पर फिर भी वो उनका ज्ञान सुनने के लिए यहाँ से ज्ञान गंगा, गीता तेरा ज्ञान अमृत, जीने की राह, जो कि बहुत सी पुस्तकें संत रामपाल जी महाराज जी ने लिखी हैं, उनको घर लेकर जा रहे हैं। अब हम आ चुके हैं प्रदर्शनी स्थल पर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेवादार अपनी सेवा में मौजूद हैं, उनके हाथों में सत साहिब का झंडा है। और हम अब आपको अंदर का दृश्य दिखाने वाले हैं कि प्रदर्शनी में क्या कुछ है खास। आज आज यहाँ पर कबीर साहिब का निर्वाण दिवस मनाया जाएगा। आप देख पा रहे हैं कितनी संख्या में यहाँ पर लोग आए हैं प्रदर्शनी देखने के लिए, क्योंकि ये प्रदर्शनी अपने आप में कुछ खास है।
मैंने तो यह प्रदर्शनी, ऐसी प्रदर्शनी आज तक नहीं देखी और इस दृश्य को देखकर ऐसे लग रहा है कि कबीर साहेब खुद स्वयं यहाँ पर विराजमान हैं और यहाँ पर उनके शिष्य बैठे हुए हैं। देखिए कितनी सुंदर ये प्रदर्शनी बनाई है, जिसने भी बनाई है। दृश्य यह प्रतीत करता है कि कबीर साहेब ने एक आमी नदी जो थी, जो कि सूख चुकी थी उस टाइम पर, वहाँ से भी पानी की बौछार कर दी थी और पानी ही पानी हो गया था, जो कि सदियों से सूखी पड़ी थी। दृश्य प्रतीत कर रहा है कि जब कबीर साहिब सह शरीर मघर से सतलोक गए थे तो पीछे उनके चादर में फूल, सुगंधित फूल पाए थे, जिस जिसके लिए हिंदू और मुस्लिम लड़ रहे थे कि हम कबीर साहिब का शरीर अपने पास लेंगे और अपने तरीके से हम इनका आ, अंतिम आ, संस्कार करेंगे। और जैसा ही उन्होंने पाया कि सुगंधित फूल आ, मिले हैं यहाँ पर, तो वैसे ही आकाशवाणी हुई ऊपर से कि इनको आधा आधा हिस्सों में बांट लिया जाए। और ऐसे ही मुस्लिम और हिंदू जो आ, उन उनमें भाईचारा एक डेवलप हो गया और उन्होंने एक दूसरे के साथ आ, गले मिलकर अपनी जो दुश्मनी या कह लो कि उन उनका कोई गुस्सा था उसको ख़त्म कर दिया। आ, सर, क्या आप हमें इस प्रदर्शनी के बारे में बताएंगे?
हाँ जी हाँ जी, जो ये प्रदर्शनी है जो आगे आपने देखा, इस प्रदर्शनी में जो ये मतलब परमात्मा से शरीर छोड़ के सतलोक गए थे तो उसका मगर से गए थे, तो ये मगर में ये ऐसा है, यो मगर में मुसलमानों का ये मस्जिद परमात्मा का जो शरीर था फूल उसमें है, और ये मंदिर है हिंदू का जो यादगार बनाया था परमात्मा का, और ऐसा है वो मगर में ये हिंदू का है और ये मुसलमानों का। सह शरीर छोड़ के जो परमात्मा गए थे तो उसमें यादगार के तौर पर अभी भी वो मौजूद है। हाँ जी।
धन्यवाद सर। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी को जब नाम दीक्षा मिली थी उनके गुरुजी द्वारा, स्वामी रामदेवानंद जी महाराज जी द्वारा, तो उस समय का ये चित्र यहाँ पे लगाया गया है और नीचे लिखा गया है कि उन्नीस सौ चौरानवे में नाम दान उपदेश देने की आज्ञा हुई जब संत रामपाल जी महाराज जी को। तो दर्शकों, यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी का रेजिग्नेशन लेटर भी इस प्रदर्शनी में लगाया गया है। तो हम सेवादार से पूछने की यहाँ पर कोशिश करते हैं कि आखिर ये क्यों लगाया गया है यहाँ पे। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
आ, सर, यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी का रेजिग्नेशन लेटर क्यों लगाया गया है?
ये काफ़ी दुनिया ऑब्जेक्शन करती है कि संत रामपाल जी महाराज को नौकरी से निकाला गया है, तो ये निकाला नहीं गया, उन्होंने संगत के बढ़ जाने से उनका संगत का ज़्यादा भार आ गया था, इसके लिए रिज़ाइन लेटर यहाँ बाकायदा डेट भी लिखी हुई है, ये गवर्नमेंट से ये ऑथराइज्ड है, साइन भी किए हुए हैं वहाँ पे, ये इसलिए लगाया गया हुआ है।
तो जैसा कि आ, सेवादार यहाँ पे मौजूद है, उन्होंने बताया कि संत रामपाल जी महाराज जी को उन्होंने आ, किसी ने निकाला नहीं था नौकरी से, उन्होंने खुद रिज़ाइन दिया। इस चीज़ को प्रमाणित करने के लिए यहाँ पर रेजिग्नेशन भी लेटर लगाया गया है। तो मेरे पीछे यहाँ पे बहुत खूबसूरत सी तस्वीरें यहाँ पे लगी हुई हैं जो कि अलग-अलग देश देश विदेशों से हैं, जैसे कि Italy, Spain, Canada, Australia, America. तो यहाँ पर हमें पता लग रहा है कि संत रामपाल जी महाराज जी का जो ज्ञान है वो विदेशों में भी फैल चुका है और आगे भी अभी फैलेगा। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि पुस्तकें भी बड़ी भारी संख्या में लोग यहाँ पर मंगवा रहे हैं पढ़ने के लिए संत रामपाल जी महाराज जी के ज्ञान को। और साथ ही में मैं आपको बता दूं कि संत रामपाल जी महाराज जी का इन इन चैनल्स पर आप सत्संग देख सकते हैं। बाकायदा यहाँ पर आ, सारे चैनल्स का टाइम भी लिखा हुआ है। तो मेरे ऊपर की तरफ यहाँ पर लिखा है दहेज रहित विवाह। तो यहाँ पर जितने भी तस्वीरें यहाँ पर लगी हैं ये सारी ही दहेज रहित विवाह जो आज तक हो चुके हैं संत रामपाल जी महाराज जी के सानिध्य में, उनके आश्रमों में, ये उनकी तस्वीरें हैं। और आज भी यहाँ पर कई जोड़ों की दहेज मुक्त विवाह होने वाले हैं, जिसकी कवरेज हम आपको थोड़ी ही देर में देने वाले हैं। बने रहिए हमारे साथ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ढेरों ग्रंथ यहाँ पे मौजूद हैं, हमारे धार्मिक ग्रंथ, चाहे हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, जो भी धर्म के लोग यहाँ पर आ रहे हैं, सभी धर्म ग्रंथ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पर हम कुछ ही देर में आपको दिखाएंगे कि इसमें आखिर डिवोटीज़ यहाँ पे बताना क्या चाहते हैं संगत को जो यहाँ पर आ रही है। तो आइए बातचीत करते हैं यहाँ पर मौजूद एक सेवादार से। नमस्कार जी।
सत साहिब जी।
सर, क्या नाम है आपका?
उपेंद्र दास।
आ, सर, हमें आप बताइए कि यहाँ पर इतने सारे ढेरों ग्रंथ रखने का आखिर क्या मकसद है?
ये जो सभी ग्रंथ जो हैं ये संत रामपाल जी महाराज जी के आदेश से रखे हुए हैं। ये इसलिए रखे हुए हैं कि संत रामपाल जी महाराज अपने प्रवचनों में बताते हैं, प्रमाण देते हैं कि किस किस ग्रंथ में एक परमात्मा के बारे में जो है विवरण दिया हुआ है। तो उन्होंने सभी ग्रंथों में जिन जिन में विवरण दिया वो सभी ग्रंथ यहाँ पर रखे हुए हैं। जैसे कि भगवत गीता जो है आम जो है घरों में रखी जाती है, तो भगवत गीता जी के अंदर अभी मैं आपको एक प्रमाण दिखा सकता हूँ। ये सभी जो जगत है वो मानता है कि कृष्ण जी ने जो है भगवत गीता का जो ज्ञान है दिया है। तो कृष्ण जी जो हैं वो अपने बारे में क्या कह रहे हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये चौथे अध्याय का ये श्लोक है ये ये पांचवा श्लोक है चौथे अध्याय का। हे परंतप अर्जुन, अर्जुन को बोला जा रहा है, मेरे और तेरे बहुत जन्म हो चुके हैं। ये कहा जा रहा है कि मेरे और तेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, जबकि जो एक परमात्मा सब जानते हैं वो अविनाशी है, ना उसका जन्म होता ना मृत्यु होती है। तो फिर हम कृष्ण जी को भगवान कैसे मान सकते हैं? तो इसलिए ये प्रमाण करने के लिए यहाँ पर दिखाया हुआ है, क्योंकि सभी जो जगत है वो लोग जो हैं वो इस चीज़ को नहीं जान पाते, बिना सही गुरु के जो है अध्यापक के वो नहीं जान पाते कि इनमें सही लिखा हुआ क्या है। ये संत रामपाल जी महाराज ने यही एक प्रयास किया है कि सभी जो इन ग्रंथों में जाने कि सच्चाई क्या है। इन ग्रंथों की सच्चाई जो है हमारे सामने उन्होंने जो है ला कर रखी है। तो कृष्ण जी अगर मान लेते कृष्ण जी ने यह ज्ञान दिया है, तो कृष्ण जी कह रहे हैं मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं। इसका मतलब कृष्ण जी तो जन्म मृत्यु में हैं। जब कृष्ण जी जन्म मृत्यु में हैं तो वो पूर्ण परमात्मा नहीं हो सकते। इसका मतलब पूर्ण परमात्मा कोई और है। वो जो संत रामपाल जी महाराज जी ने बताया है कि पूर्ण परमात्मा जो है वो कबीर परमेश्वर हैं, जो कि ना जन्म लेते हैं ना मरते हैं, ना उन वो सशरीर आते हैं और सशरीर जो है इस लोक से चले जाते हैं। और उसी के उपलक्ष्य में जो है ये जो दिवस जो चला हुआ है इस वक्त, जो ये इतना बड़ा समागम जो चला हुआ है, ये उसी के उपलक्ष्य में है। कबीर परमेश्वर जो है पंद्रह सौ अठारह में इसी तारीख को, जो तिथि कल को आ रही है, बीस को बीस को आ रही है, इस तिथि को जो है सशरीर जो है सतलोक चले गए थे। तो इसलिए ये सारा जो है सारे ग्रंथ जो है रखे हुए हैं उसको दिखाने के लिए।
तो जैसे कि यहाँ पर मौजूद सेवादार ने बताया कि इनका मानना है कि कबीर साहिब जो हैं वो एक पूर्ण परमात्मा हैं और वह इसी उपलक्ष्य में यहाँ पर समागम मनाया जा रहा है, उनका निर्वाण दिवस यहाँ पर मनाया जा रहा है कि कबीर साहिब सह शरीर मगहर से सतलोक गए थे यहाँ पर। तो आइए हम अब आपको आगे का दृश्य दिखाते हैं आश्रम का। तो यहाँ पर भक्तों की चेकिंग की जा रही है, बिना चेकिंग के कोई भी आश्रम के अंदर नहीं जा पाएगा। सबकी चेकिंग जब होगी तभी ही वो अंदर को प्रस्थान करेंगे। और ठीक दूसरी तरफ पीछे की ओर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर फीमेल भगत जो हैं उनकी चेकिंग की व्यवस्था की गई है। वहाँ पे जो सेवादार है उनके हाथ में डिवाइस है जिससे वो चेकिंग सिक्योरिटी चेक यहाँ पे अपना रख रहे हैं। आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं कि काफ़ी भीड़ है यहाँ पर, काफ़ी संख्या में यहाँ पर लोग आए हैं, जगत के लोग व भगत के लोग आए हैं जो संत रामपाल जी महाराज जी से नहीं जुड़े अभी। और ठीक ऊपर आप देख पा रहे हैं कि कितने अच्छे तरीके से आश्रम को डेकोरेट किया गया है। तो ठीक मेरे इस तरफ यहाँ पर चाय की व्यवस्था की गई है फीमेल भगत के लिए, और ठीक दूसरी तरफ वहाँ पर मेल भगत भक्तों के लिए चाय राम की व्यवस्था की गई है आश्रम की तरफ से।
और मैं आपको बताऊं कि चाय भी दोनों प्रकार की आपको यहाँ पर मिलेगी, मीठी चाय, फीकी चाय, जो भी आपको पसंद हो। तो अभी हम पहुंच चुके हैं भंडार घर की ओर। आश्रम का यह भंडार घर है और मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर भगत भाई भंडारा कर रहे हैं और दूसरी तरफ भगत बहनें जो हैं वो अपना भंडारा कर रही हैं और प्रॉपर तरीके से लाइन में वो अपना बैठकर शांतिपूर्वक यहाँ पर भंडारा कर रही हैं। और यहाँ पे एक डिवीज़न है जो कि दोनों हिस्सों में बांट रहा है, जहाँ पे भगत भाई जो हैं वो अलग से बैठेंगे और भगत बहनें जो हैं वो अलग से बैठेंगे। तो मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर फर्स्ट एड फैसिलिटी आश्रम की तरफ से अवेलेबल है और साथ ही में मोबाइल चार्जिंग पॉइंट यहाँ पर भक्तों के लिए बनाया गया है ताकि किसी भी प्रकार की असुविधा यहाँ पर उनको ना हो पाए। अभी बाहर हमने आपको दिखाया था कि पुस्तकें लगी हुई थी, पर आश्रम के अंदर आकर हमें हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर काफ़ी बड़ा बुक स्टोर यहाँ पर है जो कि हमें ज़्यादा संख्या में यहाँ पे पुस्तकें मिल सकती हैं। और संत रामपाल जी महाराज जी के कुछ स्वरूप यहाँ पर रखे गए हैं और और भी अन्य चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं भक्ति के रिलेटेड जो कि आप यहाँ से ले सकते हैं, जैसे कि माला हो गई और काउंटर यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो इस तरफ से हम पंडाल की ओर जाने वाले हैं जहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी की, आ, संत गरीबदास जी महाराज जी की वाणी का यहाँ पर खुला पाठ, चार दिवसीय खुला पाठ यहाँ पर चल रहा है। तो हम बढ़ रहे हैं अंदर की ओर, तो आपको दिखाते हैं पंडाल में कैसी व्यवस्था की गई है सेवादारों की तरफ से। You can see here how beautiful the ashram is looking right now and how uh, uh, you know beautiful the ashram has been decorated uh, by the sevadars of Sant Rampal Ji Maharaj. क्योंकि आज यहाँ पर uh, वो मना रहे हैं कबीर साहिब जी का निर्वाण दिवस, जिस दिन कबीर साहिब uh, मगहर से uh, सह शरीर सतलोक गए थे, उस दिन को यहाँ पर uh, संत रामपाल uh, संत गरीबदास जी महाराज जी की अमृत वाणी का खुला पाठ चार दिवसीय जो चलाया जा गया है सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक, और कल बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस यह पाठ संपन्न हो जाएगा। तो आज समागम का तीसरा दिन है, यानी कि उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस, और हम आपको ले चल रहे हैं अंदर की ओर। ये आप देख पा रहे हैं कि पंडाल, ये भक्तों का पंडाल है, Uh, मेल भगत यहाँ पर बैठे हुए हैं and this is the place where they can sit back and relax and listen to the discourses of Sant Rampal ji Maharaj.
और दूसरी तरफ आप देख पा रहे हैं कि फीमेल भगत्स का पंडाल है और बीच में एक सेपरेशन बनाया गया है, क्योंकि बहनें और भाई जो हैं वो अलग अलग यहाँ पर बैठकर सत्संग सुनते हैं। कुछ ही देर में हम आपको यहाँ पर दहेज मुक्त शादियाँ दिखाने वाले हैं और उसमें अभी थोड़ा सा समय लगेगा। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पर और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर वीडियो को हमारी ज़रूर कीजिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन पर हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं और आपको आ, कैसा लगा आश्रम का कवरेज जो हमें हमने अभी आपको दिखाया। आ, सर क्या नाम है आपका?
रामू दास नाम है मेरा, मैं डेरा बस्सी मोहाली से आया हूँ।
आ, सर हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आज के दिन समागम के तीसरे दिन क्या खास होने वाला है आज?
मैम आज के दिन खास आश्रम के अंदर ये होने वाला है कि एक तो ब्लड डोनेशन कैंप लगेगा अपना, जो हज़ारों यूनिट ब्लड डोनेट होगा अपने आश्रमों में, मतलब दसियों हज़ार यूनिट ब्लड डोनेट हो जाना है। और दूसरा प्रोग्राम होना है दहेज मुक्त विवाह का, रेमेडी जिसको बोलते हैं हमारे संत भाषा में, वो प्रोग्राम होगा। बाकी समाज सुधार में संत रामपाल जी महाराज का बहुत ज़्यादा सहयोग है।
तो सर हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आ, सतलोक आश्रम खमाणों पंजाब के अलावा संत रामपाल जी महाराज जी के और किन किन आश्रमों में यह आ, दिवस मनाया जा रहा है?
सतलोक आश्रम खमानों के अलावा और दस आश्रमों में और प्रोग्राम चला हुआ है, और एक नेपाल में भी है अपना आश्रम, वहाँ भी प्रोग्राम सेम चीज़ें सारी जगह चलनी है आज। जैसे यहाँ पे अपना ब्लड डोनेशन कैंप लगेगा, दहेज मुक्त विवाह होंगे, ऐसे सभी आश्रमों में होगा। और सेम ऐसे ही लंगर चल रहे हैं, सारा सिस्टम ऐसे ही सेम हर जगह है, यहीं पे सारा सिस्टम वहाँ पे सेम चला हुआ है।
तो सर हमने सुना है कि जो भी यहाँ पे सामग्री बनाई जाएगी भंडारे में वो देसी घी की रहने वाली है, तो क्या ये बात बिल्कुल सच है?
बिल्कुल ये बात बिल्कुल सत्य है। जो कुछ यहाँ पे चाहे सब्जी का तड़का भी लगे लगेगा ना, तो वो भी देसी घी का ही लगेगा। यहाँ पे कोई भी चीज़ तेल में नहीं बनाई जाती, सारा देसी घी में शुद्ध भोजन बनाया जाएगा। इसके बाद में भंडारा चलता है और जो जगत और भगत भाई जो भी है वो सबको फ्री आप निःशुल्क दिया जाता है।
तो सर हमने एक चीज़ और भी सुनी है कि आश्रम में हर प्रकार की जो सुविधा है वो बिल्कुल निःशुल्क है, तो क्या ये बात सच है? बिल्कुल सच है।
बिल्कुल मैडम, ये बिल्कुल सही सुना आपने, ये बिल्कुल हर एक चीज़ निःशुल्क है। यहाँ पे रहना उठना, रजाई गद्दे और सब कुछ फ्री है, पार्किंग व्यवस्था सारी चीज़ें फ्री है। यहाँ पे जूता घर भी है, वहाँ पे जूते फ्री जमा होते हैं, पार्किंग में मोटरसाइकिलें, कार पार्किंग, बस पार्किंग, ये सब सब फ्री है वहाँ पे।
तो सर अगर कोई भी जो अभी संत रामपाल जी महाराज जी से नहीं जुड़ा, अगर वो यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग सुनने आना चाहता है तो उसको कितनी फीस या कोई बुकिंग करवानी पड़ेगी, जैसे कि हमें अन्य आश्रमों में जाने के लिए करवानी पड़ती है, एडवांस बुकिंग करवानी पड़ती है?
संत रामपाल जी महाराज के आश्रमों में कोई फीस नहीं है, ना कोई बुकिंग करानी पड़ती है, खुला पाठ होता है, उसमें आ सकते हो। समागम के दौरान जब सत्संग चलते हैं सत्संग में आ सकते हो, कोई एंट्री फीस नहीं है, फ्री में बैठ के सत्संग सुनो, चाय पानी करो, भंडारा छको, इसके बाद में आराम से विचार अपने सुन के परमात्मा के और आप जा सकते हो। फ्री सेवा है सारी।
तो सर, हमने मीडिया में सुना था कि दस हज़ार नाम दीक्षा के देने पड़ते हैं, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं कि जो लोग संत रामपाल जी महाराज जी से दीक्षा लेना चाहते हैं तो उनको क्या कुछ पैसे देने पड़ेंगे या, या कैसे मिलेगी दीक्षा?
ये जो मीडिया के थ्रू आपने सुना था तो मीडिया के थ्रू बुलवाया गया था, झूठ मीडिया के थ्रू ही बुलवा, यानी डुप्लीकेट धर्म गुरुओं की तरफ से करोड़ों रुपए खर्च करके उनसे बुलवाया गया था ये चीज़, जबकि ऐसा नहीं, यहाँ पे आके कोई भी देख सकता है, सारी चीज़ें निःशुल्क हैं और फ्री हैं। संत रामपाल जी महाराज के आश्रम में जो अफवाह फैलाई गई थी कि दस हज़ार फीस ली जाती है, वो वो ऐसे पैसा खर्चा होता है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं, आश्रम में सब कुछ निःशुल्क है। वो तो करोड़ों रुपए खर्चे थे डुप्लीकेटों के खर्च किए गए और वो खत्म हो गए, वो अपना पैसा नाश करके चले गए। मीडिया को गलत तरीके से पैसा मिसयूज किया उन्होंने मीडिया का, जबकि आश्रम में सारी चीज़ें फ्री हैं। ये झूठ फैलाया गया था।
सर, हमें आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद।
धन्यवाद। सत साहेब मंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी भगवान की जय हो।
अगर आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं तो आपने ज़रूर देखा होगा कि ये वही संत हैं जिनका हैशटैग एक्स यानी कि ट्विटर पर आए दिन ट्रेंडिंग में रहता है और अदर जो ऐप्स हैं जैसे कि Facebook, Twitter, pin Pinterest, Koo app या और भी अन्य सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पर भी आ, सेवादारों की तरफ से काफ़ी दिन पहले से ही सेवा शुरू कर दी गई थी इनविटेशन देने की कि वो यहाँ पर संत रामपाल जी महाराज जी के जितने भी आश्रम हैं देश भर में, वहाँ पर किसी भी अपने नियरेस्ट आश्रम में जाकर इस भंडारे की अमृतवाणी का लाभ उठा सकते हैं और ज्ञान समझकर संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग सुनकर दीक्षा भी ले सकते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
मैम, क्या नाम है आपका,
मेरा नाम है रमा, मंडी मंडी से आए हैं।
कहाँ से आए हैं आप? आज आप यहाँ पर आश्रम में आ, किस कारण से आए हैं?
और मेरे भाई की के लड़के की शादी है ना, रमैनी है ना, तभी आए हम।
तो आ, ये आपने संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ली हुई है?
नहीं जी, अभी ली है, बाद में लेनी है, अभी लेनी है अभी ना, अभी सुनना है कुछ विचार वगैरह।
तो आपको यहाँ पर आकर कैसा लगा?
अच्छा लगा, बहुत अच्छा।
कैसी लगी आपको आश्रम की व्यवस्था?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी।
किसी भी तरीके की आपको असुविधा यहाँ पर मिली हो?
नहीं, सब सुविधाएं।
आप उन लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं जो भी संत रामपाल जी महाराज जी से नहीं जुड़े?
हाँ, मैं तो ये कहूँगी कि हाँ अच्छा है, वहाँ पे जाओ आप, सुनो विचार सुनो और सब कुछ अच्छा है। विचार सुन के तो अच्छा ही लगता है ना वैसे, बहुत बहुत अच्छा है यहाँ पे। हाँ जी,
धन्यवाद जी।
Thank you.